तो अभी मैं जा रहा हूँ एरपोर्ट पिछली वीडियो का तुम्हें याद ही होगा कि मैं एक हेलिकॉप्टर लिया था और उस हेलिकॉप्टर में काफ़ी सारे डैमेजेश आगे थे तो उसे मैंने एरपोर्ट पे ठेक कराने के लिए दिया था और मुझे अभी मेकैनिक न आपर दोनों लेमर किन है और दोनों की दोनों रहा हो सकते हैं या पिकना साथ में पिर बात ही इंगे लेता और और जो कि कलती रूट पे आ गया तो फाइनली अभी जो कि मैं एरपोर्ट पे आ चुका हूं तो भाई इस कार को अंदर लेया के क्या ही करूंगा तो इस कार को जो कि यहीं पे खड़े कर देता हूं और जो कि अब चलते हैं सिधे हेलिकॉप्टर की पेमेंट करने के लिए और भा यह कि पहले जो की पीछे की ही फिट इसके विंग तूट चुकी थी और आगे की जो मों बाया मस लग रहा है है काफी तो जो आप यहां से निकलता हूं और जो की भाई मेरी न्यू थारत वह वह लेकिए बाई क्याई सीन हो रहा है यहां पर अभी मैंने देखा तो यहाँ पर एक्सिडेंट हो फाई मेरी थार यह मेरी नई थार के इनोंने क्या कर दिया है फाई सहाब इसका इतना बुरा एक्सिडेंट एक साइट से खड़ा करके गया थे इसको और फाई इसके दोनों दरवाजे ही उड़ चुके हैं फाई सहाब और ही क्या मचा दिया यार इसकी काल का इसका कैसे निकालो यह थार outward फोग्या कि पूरी ने दुम्हाइप więc मेरी कालमें ठोके चल कि यह रही है तो तेरी वहन का भीन निकाल में इक मतलब मतलब क्या गढ़र मचा दी यार मेरी गाड़ी की यार इतने बुरी हालत कर दिया नहीं थारती यार इसको इतनी बुरी तरीके से डेमेज किया ना यार ले ओ भाई इसे चोट पैचाने के चक्कर से यार ना जाने मुझे क्या हुए क्या कार है भाई इसकी इसको जोई की यार मैं चोट पोचाता है तो इ जोगी मुझे दोबारा से नई फाल लेनी पड़ेकि और जोगी एंसॉरेंस थी तो जोगी मुझे इसम educator कर लेता हूं फॉन से और चलते हैं पहले घर और जोगी पैसा ले थे और टूशाय सह सूपनी इन्यू ये तो आप जोगा कि भाई ये फरारी ये क्या फरारी है यार मतलब कि मैं सुचा था कि इस फरारी को ले चलता हूँ और मुझे इसका मालिक नहीं दिख रहा तो लेकिन भाई ये फरारी तो पूरी की मतब दर्वाजे तूटिया क्या खटारा चल लिए यार ये फरारी ये मुझे घर तक सलामत पहुचा देगी भी या नहीं तो चलो या फाइनले जो है कि मैं अपने घर तो पहुच चुका हूँ और भाई जल्दी से यहां से पैसे उठा के चलता हूँ न्यू थार लेने के लिए और भाई की एक्तम खटारा फरारी थी यार ये अब समझ माया कि उस बंदी से एक्सिटेंट कैसे होगा यार बाइक से जाना पड़ेगा कार्टूनों ने मेरी बरबात कर दी तो चलो जल्दी से निकलते हैं यहां पर ज्यादा थूड तो नहीं है वैसे वह सूरूम और चलो यार अभी जो कि मैं सूरूम आ चुका हूँ और रास्ते में मेरा जोएकी चलान कट गया क्योंकि मैं हेलमेट पेंके नहीं निकलाता तो जोएकी रास्ते से मैंने हेलमेट तो ले लिया और देखो हेलमेट पे ऐसे काफी अच्छा लग रहा है लेकिन जोएकी हमेशा बाइक चलाते समय हेलमेट लगाना चाहिए तो यार मुझे तो यार ब्लैक फेवरेट है लेकिन यार यह भी कफी अच्छी लग रही है यार मुटि गला थार अब काफी कन्फिशन चल ला दिमाग में है कि से लूँ फिर सवार यह वाली थार तो लेकिन यार क्या क्या करें अब तो कि यह मिरा पहला प्यार तो बलेक थार, तो यप लेता हूं, तो चलो यार, इस थार की जो की Deskties driving ले लेते हैं । और उसके बादtoGS like government के तो अभा इसके Deskties driving ले ली और भाई ये वाली तो पहले बाली से भी एक्तम मक्षन चल लेगे यार तो चलो यार यहां के मैनेजर से बात कर लेता हूँ इस थार को खईदने की और जो कि भाई यह तुम देख सकते हो यह सामने खड़ी हुई मैडम है यहां की मैनेजर तो चलो अभी इन से बात करते हैं याई हाई मैडम मुझे यार ऐसे क्यों देख रही है मैं तो अपनी चाल ही चलना भूली है तो चलो यार फाइनली अभी इन से बात करते हैं ब्लैक थार की तो मैडम जो है कि मुझे ब्लैक कलर की थार पसंद आ चुकी है हाँ तो आपने पेमेंट काउंटर पर जमा कर दिया ही होगा हमारी ही सारी कार अची है हाप चाय तो मंटी कलर लाइट बलैक ब्लू जो चाय वो फार यहासे ले सकते हैं आपको पहले भी साइद आ चुके हैं यहाँपे हां मैं मैं yaha से कुछी तीन पहले नहीं कार लेकर गया था लिगिन उसका एकसिदेट की बात सुनके तो यह मज़ी कार भी पलता आया होकि वैपना घंपार के लिया लेके नहीं जाओंगा एक प Pakistan की बात की तो यार यह चली गए यार मतलब छोड़ो यार इसे कोई बात नहीं मतलब कि अब दिली दुखाद यार कोई बात नहीं थार is the best थार is my car तो चलो भी से लेके चलते हैं घर पर और भाई पहली वाली की तरह अब मैं इसे कभी भी रोड़ पर खड़ा नहीं करूँगा तो अब जोए कि मैं अपनी थार को घर पर लेया चुका हूँ एकदम सेफली और भाई अगर तुम्हें ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना है और अगर तुम चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना है और इससे पहले बाले पार्ट को जरूर द